बच्चों, आप त्रिभुज और त्रिभुज के प्रकारों के बारे में जानते हैं। त्रिभुज का एक प्रकार है समकोण त्रिभुज। समकोण त्रिभुज यानी एक ऐसा त्रिभुज जिसका एक कोण 90 अंश का होता है और बाकी दो कोण न्यून कोण होते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यदि एक कोण 90 अंश का है तो बाकी दो कोणों का योग 90 अंश का होगा। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 अंश। इसलिए बाकी दो कोणों के प्रत्येक कोण 90 अंश से कम के होंगे, इसलिए हम उन्हें न्यून कोण कहते हैं। कक्षा नवमी में त्रिकोणमिति अध्याय में आपने यह देखा था कि त्रिकोणमिति अनुपात क्या होते हैं। त्रिकोणमिति अनुपात यानी sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta और कॉट थीटा। ये त्रिकोणमिति अनुपात क्या है? किसी समकोण त्रिभुज के एक निश्चित न्यून कोण के लिए जब हम भुजाओं के अनुपात को लेते हैं, अलग-अलग भुजाओं के अनुपात को, जैसे लंब और कर्ण का अनुपात लिया तो हम उसे कहते हैं साइन थीटा। यदि हम आधार और कर्ण का अनुपात लेते हैं तो उसे हम कॉस थीटा के नाम से जानते हैं। बिल्कुल इसी प्रकार यदि हम लंब भुजा और आधार भुजा का अनुपात ले लें तो हम उसे टेन थीटा के नाम से जानते हैं और इनका विलोम है कोसेक थीटा, सेक थीटा और कॉट थीटा। तो बच्चों चलो हम एक समकोण त्रिभुज लेकर इन सभी त्रिकोणमितीय अनुपातों को ज्ञात कर लेते हैं। तो इसके लिए एक समकोण त्रिभुज ले लें। ये है एक बिंदु ए और यहाँ से हम एक आधार रेखा खींच लेते हैं ए बी। अब बिंदु ए पर हम एक लंब खींचते हैं। इसके लिए चांदी की सहायता से यहाँ पर हम एक 90 अंश का कोण बनाता हुआ लंब खींच लेते हैं और ये हो गया लंब ए सी। सी को बिंदु बी से मिला दिया। तो इस प्रकार हमें एक समकोण त्रिभुज ए बी सी प्राप्त हो गया। अब इस समकोण त्रिभुज ए बी सी के न्यून कोणों के लिए हम त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करेंगे। इसके लिए हम इस त्रिभुज को ऐसे ले लेते हैं। बच्चों एक बात ध्यान रखना कि किसी भी समकोण त्रिभुज में जो हम न्यून कोण लेते हैं, जिसके लिए हमको त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करना है, उसके सम्मुख भुजा ही लंब होती है। तो इस स्थिति में यदि हम यहाँ न्यून कोण बी लें और उसे नाम दे देते हैं थीटा, तो इस थीटा के लिए उसकी सम्मुख भुजा AC वो जो है वो लंब होगी। तो साइन थीटा क्या होगा? क्योंकि हम जानते हैं साइन थीटा होता है लंब बटे कर्ण, तो साइन थीटा का मान यहाँ होगा AC बटे BC।
ठीक है, और उसका विलोम जैसे कि हम जानते हैं कोसेक थीटा होता है, तो कोसेक थीटा का कर्ण बटे लंब, तो उसका मान हो जाएगा BC बटे AC। बिल्कुल इसी प्रकार हम यदि कॉस थीटा की बात करें तो कॉस थीटा का मान होगा, वो किन भुजाओं का अनुपात होता है? आधार भुजा और कर्ण भुजा। तो आधार यहाँ पर है AB और कर्ण है BC, तो वो हुआ AB बटे BC। और इसका विलोम सेक की बात करें तो सेक का मान हो जाएगा BC बटे AB। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं टेन थीटा की। टेन थीटा किन भुजाओं का अनुपात है? लंब भुजा और आधार भुजा। तो लंब है यहाँ AC और आधार है AB, तो वो हुआ AC बटे AB। इसका विलोम कॉट थीटा जो कि होगा आधार बटे लंब, तो हम कहेंगे AB बटा AC। अब एक काम करते हैं, हम दूसरे न्यून कोण की बात करते हैं। इसमें जो कोण C है वो दूसरा न्यून कोण है, इसे नाम देते थे थीटा वन। अब थीटा वन के लिए हम सारे न्यून त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात कर लेते हैं। तो सबसे पहले फिर से बात करेंगे किसकी? साइन थीटा वन की। साइन थीटा वन के लिए आप ध्यान से देखिए कि C के सम्मुख भुजा कौन सी है? AB, यानी कि यहाँ पर अब लंब कौन हुआ? AB। तो साइन थीटा वन बराबर हो गया AB बटा BC, क्योंकि कर्ण तो BC ही है। और इसका विलोम जब हम कोसेक थीटा वन की बात करेंगे तो हमें मिलेगा BC बटा AB। चलिए बात करते हैं कॉस थीटा वन की। कॉस थीटा वन में क्या होगा? आधार बटे कर्ण। यहाँ पर आधार कौन होगा? यहाँ आधार है AC, थीटा वन के लिए आधार AC और कर्ण अगेन BC। तो फिर मान हुआ कॉस थीटा वन का AC बटा BC। और इसका विलोम हम बात कर रहे हैं सेक थीटा वन की, तो उसका मान होगा BC बटा AC। और लास्ट में हम बात करते हैं टेन थीटा वन और कॉट थीटा वन की, तो टेन थीटा वन होगा लंब बटे आधार यानी कि AB बटा AC और कॉट थीटा वन होगा इसका विलोम AC बटा AB।